आज हम लोग देखते हैं जिस प्रकार से हमारी अर्थव्यवस्था लगातार तेजी के साथ बढ़ रही है और हम लोग ये भी देख रहे हैं कि अभी अभी हमारे बच्चों ने बहुत सुंदर हमारे सामने एक कार्यक्रम पेश किया, देशभक्ति से पूरा ऐसा कार्यक्रम हमारे आर्मी स्कूल के बच्चों ने, उनको तो मैं बधाई देना ही चाहता हूं, लेकिन उन्होंने जिस British एम्पायर की का पिक्चर हमारे सामने रखा, उस British एम्पायर को हमारे कॉलोनियल आकाओं को भी पीछे छोड़कर अब हमारी अर्थव्यवस्था उनसे भी आगे चली गई और हम दुनिया की पांचवी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बने हैं और दो हज़ार तीस तक हम दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी अर्थव्यवस्था बनेंगे। और जैसा प्रधानमंत्री जी कहते हैं, अमृत काल में अगले पच्चीस वर्षों में दो हज़ार सैंतालीस में एक विकसित भारत देखने का सौभाग्य हम भारतीयों को मिलेगा। मैं ऐसा मानता हूं कि ये भी हम सभी के लिए एक बहुत बड़ा सौभाग्य है।